श्रीकरणपुर दौरे पर है मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा। आज श्रीकरणपुर दौरे पर रहेंगे। आज मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा श्रीकरणपुर विधानसभा क्षेत्र में संबोधित करेंगे जनसभा को और बीजेपी प्रत्याशी सुरेंद्र पाल सिंह टीटी के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे। श्रीकरणपुर में पांच जनवरी को चुनाव होने हैं और श्रीकरणपुर सीट पर एक तरफ जहां गुरमीत सिंह कुन्नर के बेटे रुपिंदर कुन्नर को कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी की तरफ से सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को टिकट दिया गया है। और अब आज मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा श्रीकरणपुर विधानसभा सीट पर जाकर जनसभा को संबोधित करेंगे। आपको बता दें, आज सुबह की शुरुआत सीएम भजनलाल शर्मा की राजा पार्क स्थित गुरुद्वारे में माथा टेकने के साथ हुई और अब श्रीकरणपुर दौरे पर सीएम भजनलाल शर्मा आज रहने वाले हैं। श्रीकरणपुर विधानसभा क्षेत्र में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा जनसभा को संबोधित करेंगे। बीजेपी प्रत्याशी सुरेंद्र पाल सिंह टीटी के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा। श्रीकरणपुर में पांच जनवरी को चुनाव होने हैं। आपको बता दें, राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले श्रीकरणपुर सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार गुरमीत सिंह कुन्नर का निधन हो गया था और गुरमीत सिंह कुन्नर के निधन के बाद यहां पर चुनाव हो नहीं पाए थे। राजस्थान में एक सौ निन्यानवे सीटों पर ही मतदान हो पाया था और अब इस बार मतदान से वंचित रही सीट श्रीकरणपुर विधानसभा सीट पर अब पांच तारीख को वोट डलने हैं और पांच जनवरी को चुनाव हो उससे पहले श्रीकरणपुर विधानसभा सीट पर सीएम भजनलाल शर्मा आज प्रचार प्रसार करने के लिए जाएंगे। आपको बता दें, श्रीकरणपुर सीट से लगातार कांग्रेस के प्रत्याशी गुरमीत सिंह कुन्नर कई बार जीत चुके हैं और इस बार भी कांग्रेस पार्टी ने गुरमीत सिंह कुन्नर को ही टिकट दिया था, लेकिन चुनाव से पहले उनका निधन हो गया, जिसकी वजह से श्रीकरणपुर विधानसभा सीट पर चुनाव हो नहीं पाए। और अब श्रीकरणपुर विधानसभा सीट से कांग्रेस उम्मीदवार रुपिंदर कुन्नर, जो कि गुरमीत सिंह कुन्नर के बेटे ही हैं, उनके सामने यहां बीजेपी की तरफ से टिकट दिया गया है सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को। तो सुरेंद्र पाल सिंह टीटी के लिए आज सीएम भजनलाल शर्मा जनसभा को संबोधित करने के लिए श्रीकरणपुर विधानसभा क्षेत्र जाएंगे। और चूंकि प्रचार प्रसार का जो दौर है वो लगातार जारी है, आपने देखा कांग्रेस पार्टी के भी तमाम दिग्गज नेता श्रीकरणपुर विधानसभा सीट लगातार जा रहे हैं। पूर्व सीएम अशोक गहलोत भी गए थे प्रचार प्रसार के जिम्मे को संभालने के लिए, क्योंकि एक एक सीट बड़ी ज़रूरी होती है, एक एक सीट बड़ी महत्वपूर्ण है। एक तरफ कांग्रेस के लिए ये सीट जहां पर कांग्रेस का वर्चस्व लगातार देखने को मिला, वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के लिए इस किले को भेदना भी बड़ा ज़रूरी है। तो इसीलिए अब बीजेपी के प्रचार प्रसार की कमान सीएम भजनलाल शर्मा ने यहां पर संभाली है। आज जाएंगे सीएम भजनलाल शर्मा और श्रीकरणपुर विधानसभा सीट पर जनसभा को संबोधित करेंगे। और इसी बीच आपको बता दें, मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के जो आज के प्रस्तावित कार्यक्रम है, गुरु गोविंद सिंह जी के साहिबजादों की शहादत पर जो कार्यक्रम है उसे सीएम भजनलाल शर्मा ने अटेंड किया और आज राजा पार्क स्थित गुरुद्वारा भी पहुंचे और वहां पर माथा टेका। अब उसके बाद ग्यारह बजे के लगभग श्रीकरणपुर के लिए सीएम भजनलाल शर्मा रवाना होंगे। दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पर गुरुद्वारा साहिब श्रीकरणपुर जाएंगे सीएम भजनलाल शर्मा और दोपहर दो बजे धान मंडी में आम जनसभा को संबोधित करेंगे। बीजेपी प्रत्याशी के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे सीएम। फिर शाम चार बजे वापस जयपुर के लिए होंगे रवाना। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी लाल सिंह फौजदार जुड़ गए, सीधा उनका रुख करेंगे। लाल सिंह, सीएम भजनलाल शर्मा के तमाम कार्यक्रमों की बात करें तो सुबह राजा पार्क स्थित गुरुद्वारे में माथा टेकने के साथ उनका कार्यक्रम शुरू हुआ और अब सीएम का अगला कार्यक्रम श्रीकरणपुर विधानसभा सीट के दौरे का रहेगा। किस तरीके का कार्यक्रम सीएम का रहेगा श्रीकरणपुर का आज?
देखिए नंदनी, बिल्कुल आज सीएम भजनलाल शर्मा ने अपने दौरे की शुरुआत की। वीर बाल दिवस पर वो गुरुद्वारे गए। चूँकि पीएम मोदी ने इस दिन को दो साहबजादों के बलिदान दिवस को पूरे देश में वीर बाल दिवस के रूप में घोषित किया था, लिहाजा तमाम भारतीय जनता पार्टी के नेता इस दिन इस कार्यक्रम में भाग ले रहे हैं। सीएम भजनलाल शर्मा अब राजा पार्क से सीधे पहुंचे हैं अपने अस्थायी गेस्ट हाउस, अस्थायी निवास पहुंचे हैं, गेस्ट हाउस पहुंचे हैं ओ टी एस में, और वहां से करीब नंदनी ग्यारह बजे वो रवाना होंगे स्पेशल प्लेन से, एयरपोर्ट से स्पेशल प्लेन से रवाना होंगे। सबसे पहले वो वहाँ भी जो गुरुद्वारा है वहाँ जाएंगे। क्योंकि इस दिन देखो नंदनी, लगातार क्या है कि बीजेपी ने स्ट्रेटजी के तहत आज वीर बाल दिवस है, लिहाजा तमाम भारतीय जनता पार्टी के नेता जहाँ भी गुरुद्वारे हैं वहाँ पर माथा टेक रहे हैं, नमन कर रहे हैं। क्योंकि बीजेपी ने इस दिन को वीर बाल दिवस के रूप में शुरुआत की थी और पीएम मोदी ने, आपको ध्यान हो तो इसकी घोषणा की थी। इसके बाद गुरुद्वारे में नमन करने के बाद सीएम भजनलाल शर्मा चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे धान मंडी में। दरअसल इस सीट को लेकर भाजपा और कांग्रेस दोनों ही पार्टी ने उसे प्रतिष्ठा की सीट बना लिया है। चूंकि भाजपा सत्ता में है, भजनलाल शर्मा सीएम बने, ऐसे में पार्टी को यह सीट जीतना न केवल सीएम भजनलाल शर्मा के लिए बल्कि पार्टी के खुद के लिए एक प्रतिष्ठा का विषय बन गया है। ऐसे में पार्टी एक रणनीति के तहत काम कर रही है और इसी कड़ी में आज चुनावी सभा है, चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। चूंकि सीएम भजनलाल शर्मा सीएम बनने के बाद पहली बार जा रहे हैं तो कार्यकर्ताओं से अलग से उनका मिलना भी होगा। जहां भी सीएम भजनलाल शर्मा जा रहे हैं कार्यकर्ताओं में विशेष उत्साह देखने को मिल रहा है, लिहाजा वो अलग से कार्यकर्ताओं से मुलाकात हर जगह करते हैं ताकि कार्यकर्ता जो इंतजार कर रहे हैं अपने उस सीएम का जो उनके बीच से निकले हैं, एक आम कार्यकर्ता से सफर तय करके सीएम तक पहुंचे तो वो उनसे मिले, किस तरह का व्यवहार रहे, किस तरह की जिज्ञासा जो रहती है नंदिनी, जब हम आ, हम आम लोगों में से, आप और हमके बीच में से कोई आदमी ऊपर उठ जाता है तो स्वाभाविक है उन लोगों के मन में एक जिज्ञासा रहती है अब उनका व्यवहार कैसा होगा, किस तरह का व्यवहार उनका रहा होगा, क्या सीएम बनने के बाद बदले तो नहीं है। लेकिन सीएम भजनलाल शर्मा लगातार ग्राउंड रिपोर्ट कैसी होती है, ग्राउंड रियलिटी रहकर या ग्राउंड में रहकर सीएम किस तरह काम कर सकता है उसको लगातार दिखा रहे हैं। चाहे आप कल की बात कर लीजिए, एस एम एस में जिस तरह अचानक उन्होंने औचक निरीक्षण किया, कार्यक्रम था बीजेपी मुख्यालय आने का, लेकिन बिना किसी सूचना के कारकेट को सीधा ऑर्डर दिया जाता है, एस एम एस हॉस्पिटल पहुंचते हैं, वहां पर तमाम व्यवस्थाओं को देखते हैं, मरीजों से मिलते हैं, गंदगी देख के नाराज़गी जताते हैं और उसके बाद एक्शन भी लिया जाता है। तो कुल मिलाकर एक आम जनता के बीच आम कार्यकर्ता जब निकलता है तो सीएम कैसे आम जन से जुड़ा रह सकता है, ये लगातार सीएम भजनलाल के दौरों से साफ झलक रहा है, उनके कार्यक्रमों से झलक रहा है। आज चूँकि नंदिनी आपने श्रीकरणपुर की चर्चा की है तो वहाँ कुल मिलाकर चुनावी सभा है और पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी इसको माइक्रो मैनेजमेंट के जरिए, जो भाजपा का एक स्ट्रेटजी रहती है कि बूथ को जीता तो चुनाव को जीता, बूथ को मजबूत करने की कवायद में जुटी हुई है। मंडल के कार्यक्रम वहाँ तय किए गए हैं और तमाम बड़े नेताओं के दौरे भी वहाँ तय किए गए हैं। इसी कड़ी में आज भजनलाल शर्मा का दौरा है। जी नंदिनी।
जी बिल्कुल, श्रीकरणपुर विधानसभा सीट का जिक्र कर लेते हैं। लाल सिंह, ये सीट कितनी ज़्यादा ज़रूरी कांग्रेस या बीजेपी के लिए है, क्योंकि एक एक सीट का चुनाव होता है वो बड़ा ज़रूरी होता है। और आप देखिए कांग्रेस पार्टी की तरफ से गुरमीत सिंह कुन्नर के बेटे को टिकट दिया गया है यहाँ पर, जबकि ये सीट लगातार कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी गुरमीत सिंह कुन्नर ही जीतते हुए आए और कांग्रेस का अच्छा खासा वर्चस्व इस सीट पर है। तो पूर्व सीएम अशोक गहलोत भी यहाँ प्रचार प्रसार के लिए गए। अब बीजेपी की तरफ से यहाँ पर सीएम भजनलाल शर्मा प्रचार प्रसार की कमान संभाल रहे हैं। श्रीकरणपुर विधानसभा सीट का विश्लेषण अगर हम करें आम भाषा में, पांच तारीख को यहाँ पर चुनाव होने हैं, किस तरीके से देखते हैं आप?
देखिए बिल्कुल नंदिनी, आप ठीक कहा है। अगर हम करणपुर सीट का सियासी इतिहास देखें तो कहीं ना कहीं कांग्रेस का इस पर कब्जा रहा है और कांग्रेस अधिक समय यहाँ जीत कर आरटीआई है, उसका विधायक जीता, उसका प्रत्याशी जीता। लेकिन एक बात यह है नंदिनी, चूंकि इस बार सत्ता बीजेपी की है तो आम मतदाता को ये लगता है क्योंकि अगर हमें यहाँ विकास कार्य करवाने हैं, यहाँ पर अगर हम विकास की गति देनी है तो कहीं ना कहीं आपको सत्ता के साथ रहना होगा। लेकिन एक बड़ी चुनौती क्या है नंदिनी, क्योंकि यहाँ पर सहानुभूति का कार्ड कांग्रेस ने खेल दिया है, इसलिए ये सीट इतनी आसान बीजेपी के लिए नहीं होगी, ना कांग्रेस के लिए होगी।
जी
अगर मतदाता इस पक्ष में ज़्यादा आ जाते हैं नंदिनी की ठीक है हमें विकास के साथ चलना है, सत्ता के साथ चलना है, तो भारतीय जनता पार्टी का पलड़ा भारी हो सकता है। अगर सहानुभूति की लहर यहाँ चलती है, क्योंकि अक्सर सहानुभूति का बड़ा रोल देखने को मिलता है, तो हो सकता है कांग्रेस के पाले में जा सकती है। लेकिन अब सवाल यह है, चूँकि अभी पाला मड़ा है नंदिनी, अभी तमाम प्रचार शुरू हुआ है, बीजेपी के जो सीएम है भजनलाल शर्मा वो जा रहे हैं, इधर पूर्व सीएम गहलोत वहाँ जा चुके हैं और उसके उन्होंने भी बड़े नेताओं के दौरे तय किए हैं। अब देखने वाली बात यह होगी मतदाता किस मूड के साथ अपना मतदान करता है। ऐसे में चूंकि मैंने पहले भी कहा था नंदिनी, ये सीट दोनों ही पार्टियों के लिए प्रतिष्ठा का सवाल बन चुकी है।
BJP हर हाल में इसको जीतना चाहेगी। खासकर भजनलाल शर्मा इस सीट को इसलिए जीतना चाहेंगे नंदिनी, क्योंकि उनको साबित करना है कि मेरे सीएम बनने के बाद पहला चुनाव हुआ, उपचुनाव हुआ और उसमें भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की। तो वहीं दूसरी ओर कांग्रेस लगातार ये प्रयास करेगी कि इस सीट को जीता जाए ताकि हम शुरुआत में ही एक काउंटर अटैक की स्थिति में आ जाएं, चाहे विधानसभा में हो चाहे विधानसभा के बाहर हो, हम ये कह सकें कि देखो पहला उपचुनाव हुआ उसको कांग्रेस ने जीत लिया है। तो कुल मिलाकर दोनों ही पार्टियां इस पर पूरी ताकत झोंक देंगी नंदिनी, क्योंकि एक बड़ा मैसेज इस सीट से निकल कर जाएगा। जी
बिल्कुल लाल सिंह, आज मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के तमाम कार्यक्रमों की हम बात करें तो आ, तमाम कार्यक्रमों में सीएम जनसभा पर भी कई संबोधन होंगे, तो जो संबोधन से संबंधित कार्यक्रम है वो कितने रहने वाले हैं, किस तरीके का टाइम स्केड्यूल रहेगा, क्योंकि सुबह से अब सीएम के कार्यक्रम शुरू हो चुके हैं। सबसे पहले आज राजापा गुरुद्वारा गए, अब श्रीकरणपुर जाएंगे, वहां जनसभा करेंगे, जनसभा के साथ ही वहां पर भी गुरुद्वारे में जाएंगे और शीश नवाजेंगे।
देखिए बिल्कुल नंदिनी, चूंकि आपने देखा दौरे की शुरुआत, जैसे कि हमने शुरुआत में बताया दर्शकों को, वीर बाल दिवस पर गुरुद्वारे में जाकर माथा टेका, नमन किया, इसके साथ शुरुआत हुई है। इसके बाद करीब ग्यारह बजे, चूंकि अभी वो पहुंचे ओ टी एस गेस्ट हाउस में, इसके बाद ग्यारह बजे उनका निकलने का कार्यक्रम है, स्पेशल विमान से पहुंचेंगे और एक सवा बजे करीब गुरुद्वारा साहिब करणपुर पहुंचेंगे, वहां भी माथा टेकेंगे, वीर बाल दिवस पर नमन करेंगे उन साहबजादे को जिन्होंने इस देश के लिए बलिदान दिया, त्याग दिया। इसके बाद दो बजे बड़ी आम सभा धान मंडी में, ये चुनावी सभा होगी नंदिनी, इसमें और तमाम भारतीय जनता पार्टी के नेता भी मौजूद रहेंगे स्थानीय, और इसमें पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी अपना रोड मैप बताएगी किस तरह करणपुर में जो चुनाव हो रहा है उसमें भारतीय जनता पार्टी किन मुद्दों के साथ उतरेगी। और चूंकि अभी जीत हुई है तो लिहाजा इसका जिक्र बहुत ज़रूरी हो जाएगा नंदिनी कि भारतीय जनता पार्टी सत्ता में है तो ये ज़रूर बताएगी हम किन मुद्दों को लेकर उतरे और किन मुद्दों के साथ हम प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आए हैं। तो ऐसे में आप इस सीट को जरूर भाजपा की झोली में डालिए ताकि विकास की जब गंगा बहे तो करणपुर भी उससे अछूता ना रहे। इसके साथ ही जैसा मैंने नंदिनी आपको पहले बताया, क्योंकि जहाँ भी सीएम जाते हैं तो कार्यकर्ताओं से जरूर मिलते हैं, चाहे वो उनके शेड्यूल में हो या ना हो, वो लगातार, क्योंकि कार्यकर्ताओं का बड़ा मन रहता है कि अपने सीएम से अलग से मुलाकात करें, चाहे वो पार्टी कार्यालय में कर सकते हैं या अन्य स्थान पर कर सकते हैं, या फिर आम सभा के बाद वहीं कहीं अलग स्थान पर कार्यकर्ताओं से मुलाकात कर सकते हैं, लेकिन कार्यकर्ताओं से उनका मुलाकात का कार्यक्रम जरूर रहेगा। इसके बाद उनका जयपुर वापसी आने का कार्यक्रम है। चूँकि मंत्रिमंडल गठन को लेकर पूरी तरह से कवायद तेज हो गई है, कल या अगले दिन कभी मंत्रिमंडल गठन हो सकता है, तो आगे उनको इसको लेकर एक्सरसाइज करनी है। जी नंदिनी।
चलिए, शुक्रिया आपका लाल सिंह तमाम जानकारियों के लिए। तो अभी फिलहाल अब देखने वाली बात होगी कि सीएम भजनलाल शर्मा के आज के इस प्रचार प्रसार के बाद श्रीकरणपुर विधानसभा सीट कितने पक्ष में जाती है बीजेपी के और कितने पक्ष में जाती है कांग्रेस के। इसी